जो मेरे चैनल पे बहुत पहले से हैं उन्हें पता होगा, मैंने स्ट्रीमिंग tutorial गाइड बनाई थी बिगिनर्स के लिए, तो वो बहुत पहले थी, तब व्यूज भी नहीं आए थे ढंग के, और वो बनाई हुई स्ट्रीम लैब्स पे थी। ये सॉफ्टवेयर मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि इस सॉफ्टवेयर में जो फीचर्स हैं भाई तुम सोच भी नहीं सकते, वो ऐसे हैं जो आपको ओबीएस या streamlabs obs में नहीं मिलेंगे। तो मुझे लगा क्यों ना तुम्हारे साथ शेयर किया जाए और एक tutorial फिर से बनाते हैं गाइड का, streaming guide का, कि जो बिगिनर्स है उन्हें पता चल जाए कैसे सेटअप करना है कैसे है। अगर आप ओबीएस यूज कर रहे हो या streamlabs obs यूज कर रहे हो तब भी सेम ही सेटिंग्स लगेगी, लेकिन आपको जो सॉफ्टवेयर की स्पेशल फीचर्स है वो आपको बताना चाहता हूँ, और गाइड तो गाइड है ही। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उससे आपको prism live studio डाउनलोड कर लेना। एक फ्री सॉफ्टवेयर है, जस्ट डाउनलोड करो और उसको इंस्टॉल कर लो। तो जब आप सॉफ्टवेयर ओपन करोगे तो किसी भी प्लेटफॉर्म से आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है, जैसे फेसबुक, ट्विच, गूगल वगैरह। तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा prism live studio का। अब ये दो स्क्रीन वाला है, एडिट और लाइव वाला, इसको हम सिंगल स्क्रीन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको एक कॉर्नर में क्लिक करना है, ये हमारा सिंगल स्क्रीन हो गया लाइव का पूरा। उसके बाद आपको एक मेन स्टेप करना है, सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे एनेबल वाटरमार्क को हटा देना है। यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है, जिससे आपका जो लाइव स्ट्रीमिंग के टाइम पे, रिकॉर्डिंग के टाइम पे कोई भी वाटरमार्क ना आए। ये कोई पेड सॉफ्टवेयर नहीं है तो वाटरमार्क आप अपने हिसाब से हटा सकते हो। अब सीन्स और सोर्सेज ऐड करने से पहले आपको आउटपुट सेटिंग्स बताता हूँ। ये वो वाली सेटिंग्स है जिससे आपकी स्ट्रीम की क्वालिटी मैटर करती है और आपके पीसी की स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप इनको सेट कर सकते हो। और हाँ, पीसी की स्पेसिफिकेशन बतानी भूल गया, मैं एचपी पवेलियन यूज कर रहा हूँ अपना। राइजन फाइव फोर्टी सिक्स हंड्रेड है इसके अंदर प्रोसेसर है, सिक्स कोर वाला, चार जीबी ग्राफिक कार्ड है, सिक्सटीन फिफ्टी टी आई और सिक्सटीन जीबी रैम है। मिनिमम मैं कहूंगा अच्छी लाइव स्ट्रीम के लिए चार कोर का प्रोसेसर हो, चार जीबी का ग्राफिक कार्ड हो और कम से कम आठ जीबी रैम हो, तो उसके अकॉर्डिंग आप अच्छी लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जस्ट सेटिंग्स में जाना है, आउटपुट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका आउटपुट रेजोल्यूशन दिखाएगा टॉप पे, टेन एट्टी पी की स्ट्रीम करने वाले हैं। अगर आप फोर के करनी हो तो आपका मॉनिटर के अकॉर्डिंग यहाँ पे फोर के आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फिल्टर आएंगे, फिल्टर में सबसे अच्छा है लैंसडॉस फिल्टर होता है, ये आप सेलेक्ट कर देना फॉर बेस्ट क्वालिटी। उसके बाद एफपीएस है तो ऑब्वियसली हम 60 एफपीएस की स्ट्रीम करने वाले हैं, यहाँ पे हम 60 एफपीएस सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आप नीचे आओगे, यहाँ पे आपको ये सिंपल मिलेगा, इस सिंपल को आप एडवांस कर दो। एडवांस के बाद कुछ ऐसी सेटिंग खुल जाएंगी। एडवांस करना बहुत जरूरी है, इससे आप ज्यादा सेटिंग्स कर सकते हो फॉर बेटर क्वालिटी। यहाँ पे एनकोडर मैं एनवीडिया का एनकोडर चूज कर रहा हूँ, और अगर एएमडी का ग्राफिक कार्ड होगा तो एएमडी चूज कर लेना। यहाँ पे हमारा एनवीडिया ग्राफिक कार्ड है, हम एनवीडिया चूज कर रहे हैं। उसके बाद आता है बिट रेट, ये बहुत मैटर करता है, लोगों को पता ही नहीं है कि बिट रेट क्या होता है। बिट रेट एक्चुअली आपकी लाइव स्ट्रीम की क्वालिटी सेट करता है। जितना ज्यादा बिट रेट होगा उतनी क्लियर लाइव स्ट्रीम होगी, लेकिन ज्यादा बिट रेट यानी कि ज्यादा इंटरनेट स्पीड भी आपको चाहिए। अब जैसे मेरा डेढ़ सौ एमबीपीएस वाला प्लान है, जो हमारी इंटरनेट सर्विस होती है वो मेगाबिट्स में होती है और जो एक्चुअल स्पीड होती है वो मेगाबाइट्स में होती है। तो जितने एमबीपीएस वाला आपने प्लान कराया हुआ है उसको डिवाइड बाय एट कर लो। लाइक मेरा डेढ़ सौ एमबीपीएस है तो मेरे को सत्रह अठारह एमबीपीएस मिलनी चाहिए, बट मिलती एक्चुअल चौदह पंद्रह एमबीपीएस है। अच्छे सर्वर से अगर हम डाउनलोडिंग वगैरह या कुछ भी कर रहे हैं तो यहाँ पे जैसे डेढ़ सौ एमबीपीएस का प्लान है तो मैं एट थाउजेंड बिट रेट भी रख सकता हूँ, टेन थाउजेंड भी रख सकता हूँ। टेन थाउजेंड से ऊपर मत रखना, एट थाउजेंड टेन थाउजेंड बेस्ट होता है, मतलब अच्छी स्ट्रीमिंग क्वालिटी के लिए। जो मेरे गेमिंग चैनल पे मैं यूज करता हूँ वो एट थाउजेंड ही यूज करता हूँ। तो यहाँ पे हम बिट रेट को कर देते हैं एट थाउजेंड।
और यहाँ पे की फ्रेम इंटरवल को कुछ नहीं छेड़ना। अब यहाँ पे आता है प्रीसेट। प्रीसेट में जैसी क्वालिटी चूज करोगे, ये भी इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करता है। अच्छी स्पीड होगी तो मैक्स क्वालिटी चूज करो, थोड़ी कम होगी क्वालिटी, और उसके बाद नीचे अलग अलग है। और जितनी ज्यादा अच्छी क्वालिटी होगी तो थोड़ी सी लेटेंसी इंक्रीज हो जाएगी लाइव स्ट्रीम में। मैं मैक्स क्वालिटी चूज करने वाला हूँ। उसके बाद प्रोफाइल को हाई पे रहने देना है। उसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना है, सब कुछ एज इट इज रहने दो। और यहाँ पे आपको कर देना है अप्लाई। अब ये तो होगी लाइव स्ट्रीमिंग की सेटिंग। उसके बाद अगर आप इसी सॉफ्टवेयर पे गेम प्ले रिकॉर्ड करना चाहते हो, लाइव स्ट्रीम नहीं करना, तो आ जाते हैं रिकॉर्डिंग वाले टैब में। रिकॉर्डिंग वाला टैब आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। यहाँ पे अपना रिकॉर्डिंग पाथ सेट कर देना है कि कहाँ पे आपको सेव करनी है। रिकॉर्डिंग फॉर्मेट को MP4 पे रखना है, MP4 सबसे बेस्ट फॉर्मेट होता है। और यहाँ पे जो हमारा एनकोडर है, हम यहाँ पे एनवीडिया चूज कर रहे हैं जो लेटेस्ट वाला है 265 न्यू। और यहाँ पे रेट कंट्रोल को सीबीआर रखना है। और यहाँ पे बिट रेट जितना मर्जी सेट कर सकते हैं। अच्छी रिकॉर्डिंग क्वालिटी के लिए 40 से पचास हजार आप रख सकते हो, बट वो क्या फाइल साइज बड़ा कर देगी। उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना, आपके पीसी में इतनी स्पेस होनी चाहिए कि अच्छी फाइल साइज वो स्टोर कर सके, जिससे आप अपना गेम प्ले कहीं यूट्यूब पे अपलोड करो तो वो पिक्सलेटेड ना दिखे। तो यहाँ पे अच्छा बिट रेट आप रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे प्रीसेट में मैक्स क्वालिटी, प्रोफाइल मेन, और उसके अलावा यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना। यहाँ पे आप कर दो अप्लाई एंड ओके। अब ये तो हमारी आउटपुट की सेटिंग, उसके अलावा कोई सेटिंग नहीं छेड़नी आपको। सीधा आ जाते हैं हम विजुअल्स में। विजुअल में आपका आ जाएगा रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन में क्या होता है, एक तो बेस रेजोल्यूशन होता है और एक आउटपुट रेजोल्यूशन होता है। बेस तो वो है जो आपके मॉनिटर पे आपको दिखाई दे रहा है, आउटपुट वो है जो आपकी ऑडियंस को दिखाई देगा। लाइक आपको लाइव स्ट्रीम कौन से रेजोल्यूशन पे करनी है, टेन एटी पी पे करनी है, टू के करनी है, फोर के करनी है, वो डिपेंड करता है आपके पीसी के ऊपर। तो यहाँ पे हम टेन एटी पी सेलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि टेन एटी पी वाला लैपटॉप है, मेरे को भी टेन एटी पी दिखाई देगा और मेरे ऑडियंस को भी टेन एटी पी। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको काफी सारी सेटिंग्स मिलेंगी, इनको कुछ छेड़ने की जरूरत नहीं है, एज इट इज रहने दो। तो ये तो हो गई हमारी मेन मेन सेटिंग्स जो हमारे को करनी है लाइव स्ट्रीमिंग से पहले। अब हमारे को ऐड करने हैं सीन्स एंड सोर्सेज। सबसे पहले सीन बता देता हूँ। लेफ्ट साइड में आपको सीन वन दिखाई दे रहा होगा। तो जैसे सबसे पहले हमारा सीन वन एडिड है। जैसे मैं क्या करता हूँ अपने गेमिंग चैनल पे स्ट्रीम स्टार्टिंग वाला सीन हम ऐड करते हैं। अब पता नहीं इस वाले पीसी में कुछ होगा, मैं कुछ भी एक इमेज ऐड करके दिखाता हूँ आपको। तो आपको सोर्सेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे वीडियो स्लैश म्यूजिक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक फाइल चूज करनी है अपने पीसी से और इसमें एड ऑन कर दी। और इस पे हम लूप पे टिक कर देते हैं। लूप पे मतलब क्या होगा कि ये फाइल रिपीट होती रहेगी, ऐसा ना हो आपने एक बार सेट कर दी वो स्ट्रीम पे एंड हो गई। तो लूप पे क्लिक करके ओके कर देते हैं। तो ये हमारा पहला सीन है। ऐसे हम अपना दूसरा सीन क्रिएट कर लेते हैं। दूसरे स्क्रीन में हम अपनी पीसी की इमेज ले आते हैं जो हमारे पीसी पे कैप्चरिंग चल रही है। तो यहाँ पे आप मॉनिटर कैप्चर रख सकते हो फुल वाला, और यहाँ पे हम कर देते हैं ओके। तो सेकंड सीन में हमने अपना ये मॉनिटर कैप्चर कर दिया कि जो मॉनिटर पे हमारे चलेगा। अभी जैसे सॉफ्टवेयर चल रहा है ये आपको दिखाई दे रहा है, और ऐसे ही जितनी चीजें हम एड ऑन करते जाएंगे लोगों को दिख जाएगी। इसमें प्लस दबा के आप अपना वेबकैम ऐड कर लो, इसमें प्लस दबा के आप अपना कोई भी इमेज ऐड कर लो। अब जब एडिंग की बात हो रही है तो मेन मेन आपको फीचर्स बताता हूं जो इस सॉफ्टवेयर के मेरे को पसंद आए। यहाँ पे राइट साइड में जो टैब है ये प्रिज्म टैब है। इसके अंदर वो सारे फीचर्स है जो प्रिज्म के एकदम स्पेशल फीचर्स हैं। सबसे पहला मेरे को स्टिकर वाला फीचर अच्छा लगा। यहाँ पे प्रिज्म स्टिकर पे आप जाओगे और यहाँ पे आपको बढ़िया बढ़िया स्टिकर्स मिल जाएंगे। तो लाइक वाले में आपको लाइव स्ट्रीम पे लाइक का अपना कोई स्टिकर चाहिए तो यहां से आप ये चूज कर सकते हो और ये आपका लाइव स्ट्रीम में कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसको बड़ा करना हो, छोटा करना हो, नीचे की साइड भी आप इसको कॉर्नर में रख सकते हो, है ना एक बढ़िया इंटरेस्टिंग चीज। और इसके अंदर आपको इंटरेस्टिंग टेक्स्ट टेम्पलेट्स भी मिलते हैं। वही प्लस वाला बटन यहाँ पे दबाना है, टेक्स्ट टेम्पलेट पे आप जाओगे तो यहाँ पे टेक्स्ट टेम्पलेट पे आपको ओके करना है। तो यहाँ पे इतने सारे बढ़िया बढ़िया टेम्पलेट्स आपको मिल जाएंगे जो आप चलती लाइव स्ट्रीम में लगा सकते हो। अब ये चीजें गेमर्स के लिए तो चलो इतनी ना भी काम आए, आ भी सकती हैं, बट जरूरी नहीं है यहाँ पे आप गेमिंग वाली लाइव स्ट्रीम समझो, यहाँ पे आप स्ट्रीमर कोई भी हो, आपको अपना yoga class on live stream करनी है, आपको कोई भी जिम ट्रेनिंग वाले हो, आप कोई पढ़ाते हो, लाइव क्लासेस लेनी है, स्टॉक मार्केट सिखाते हो, तो आपको जस्ट एक लाइव स्ट्रीमिंग का सेटअप मैं बता रहा हूँ जो आप अपनी स्क्रीन के थ्रू दिखा सकते हो अपने व्यूअर्स को, और लाइव स्ट्रीमिंग बहुत ईजिली इस ऐप से कर सकते हो और इतने सारे टेक्स्ट फीचर्स, स्टिकर्स वगैरह आप यूज कर सकते हो, तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लाइव स्ट्रीम हो जाएगी आपकी। अब आता है एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर दिखाता हूं आपको। अभी बेसिकली जो ये रिकॉर्ड हो रहा है तो मैं अपने मेन कैमरा से कर रहा हूं। मैं अब ये वाला कैमरा हटा के ना अपने लैपटॉप का कैमरा ऑन कर लेता हूँ। तो लैपटॉप का कैमरा ऑन करने के लिए आपको दोबारा से यहाँ पे प्लस पे जाना है, एक सोर्स ऐड करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर वेबकैम का सोर्स दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करना है और ओके दबाना है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। तो अभी जो आप देख रहे हो वो इस लैपटॉप का वेबकैम है, और इसमें इंटरेस्टिंग चीज क्या है, आप इस पर डबल क्लिक करोगे वेबकैम वाले फीचर पे और यहाँ पे वर्चुअल बैकग्राउंड सेटिंग्स मिलेगी। यहाँ पे वर्चुअल बैकग्राउंड सेटिंग पे आप जैसे दबाते हो ना, तो जैसे मैंने रिमूव बैकग्राउंड दबाया, मेरा पूरा बैकग्राउंड गायब हो चुका है। मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूं। अब आप ये देख सकते हो, ये जस्ट लैपटॉप का वेबकैम है जो आपने सामने देख रहे हो, कोई green screen नहीं है, कुछ नहीं है, जस्ट मैंने एक इफेक्ट लगाया और ये बैकग्राउंड गायब हो गया। तो आप ये वाला इफेक्ट भी यूज कर सकते हो। और एक इफेक्ट आपको दिखाता हूं, आपको वेबकैम सेटिंग्स में जाना है, वर्चुअल बैकग्राउंड सेटिंग में जाना फिर से। अभी नीचे आपको एक बार दिखाई दे रही है, आप जैसे इस बार को इंक्रीज करोगे तो आप देख सकते हो मेरा पूरा background blur हो चुका है। कितना बढ़िया फीचर है, मतलब आप आराम से अपना बैकग्राउंड भी ब्लर कर सकते हो प्रोफेशनल लुक देने के लिए। और अगर थोड़ा अच्छा वेबकैम यूज करोगे तो ये इफेक्ट्स और अच्छे से काम करेंगे। ये तो वैसे भी लैपटॉप वाला वेबकैम इतना अच्छे से काम नहीं करता। और वर्चुअल बैकग्राउंड में आपको काफी सारे बैकग्राउंड फीचर्स भी मिल जाते हैं, ऐसे अलग अलग कलर्स, ग्रेडियंट्स वगैरह आप लगा सकते हो, आप पीछे रूम वगैरह ऐसे सेट कर सकते हो। अच्छा वेबकैम होगा तो और अच्छे से पकड़ पाएगा, तो ये बढ़िया चीज है, आप अपने सामने देख ही सकते हो। बीच पे बैठ के लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं इस टाइम हम, अब हम जंगलों में आ गए हैं। <laughs> तो अभी हम इसको ओरिजिनल रख देते हैं, ठीक है, और वेबकैम को बंद ही कर देते हैं। ये वाली मेन रखते हैं क्योंकि ये एच डी क्वालिटी वाली वीडियो है। और मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो बनाई थी ना, how to use smartphone as a webcam, उसके लिए आपको ड्रॉइड कैम वाली ऐप यूज करनी पड़ती थी, लेकिन इस वाले सॉफ्टवेयर में इंटरनली अपने स्मार्टफोन को एज अ वेबकैम आप यूज कर सकते हो। दिखाता हूं कैसे। तो आपको यहाँ पे प्लस का बटन दबाना है, ऊपर प्रिज्म मोबाइल दिख जाएगा, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करके ओके करना है और यहाँ पे कर देना ओके। तो यहाँ पे आपको एक क्यूआर कोड मिल जाएगा, इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है प्रिज्म मोबाइल की ऐप में। यही सेम एप्लीकेशन आपको App Store Play Store पर मिल जाएगी, तो उससे आप स्कैन कर लेना। उसके बाद आपका smartphone as a webcam इसमें यूज हो सकता है। बट अभी मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि सिर्फ इसमें वायरलेस वाला ऑप्शन है, वाईफाई वाला। थोड़ा सा वेट करना, इसमें यूएसबी वाला ऑप्शन भी आने वाला है। यूएसबी वाले में कोई डिले नहीं होगा, वाईफाई वाले में थोड़ा सा डिले होता है कि हमारे होंठ अलग चल रहे हैं, हमारे एक्शन अलग चल रहे हैं, तो उसमें मजा नहीं आता। तो अभी इसको रहने देना, अभी आप ड्रॉइड कैम वाला मेथड यूज कर सकते हो, उसकी वीडियो आपको I card Y card कहीं ना कहीं मिल जाएगी। और इसके अंदर नॉइज कैंसिलेशन का फिल्टर है, आपको जस्ट यहाँ पे नीचे माइक ऑक्स के बगल में ये वाले फिल्टर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो जो आप इसमें माइक एड ऑन कर रखा होगा उसमें ये वाला फिल्टर आपको जस्ट एक्टिवेट कर देना है। उसके बाद नॉइज कैंसिलेशन मतलब इतनी भयंकर हो जाती है, और वैसे नहीं जैसे ओबीएस में होता है हम जोर से चिल्लाते हैं, नॉइज सप्रेशन लगा देते हैं तो आवाज दबने लग जाती है, इसके अंदर ऐसा नहीं है, आपकी आवाज क्लियर जाएगी बट जो आसपास की नॉइज होगी वो ये नहीं पकड़ेगा, जो इसके अंदर मेरे को सबसे बढ़िया चीज लगी। और इसके अंदर एक और चीज फ्री ऑफ कॉस्ट है जो अभी ओबीएस और streamlabs obs में पेड हो चुकी है, मल्टी स्ट्रीमिंग। आप सिंगल सॉफ्टवेयर से यूट्यूब के साथ साथ फेसबुक, ट्विच, अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आप एक साथ स्ट्रीम कर सकते हो। अभी इसमें गूगल से लॉग इन किया हुआ मैंने, यानी कि यूट्यूब पे स्ट्रीम होगी। आप इसमें ट्विच ऐड करना हो, फेसबुक ऐड करना हो, और ऊपर अलग अलग और प्लेटफॉर्म्स भी है जो अभी मतलब इतने पॉपुलर नहीं है, तो आप मल्टी स्ट्रीमिंग कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई आपको मेंबरशिप वगैरह लेने की जरूरत ही नहीं है। तो सीन्स और सोर्सेज कुछ इस तरीके से आप ऐड ऑन कर सकते हो। बहुत सारे सोर्सेज हैं जो आप इसमें और ऐड कर लोगे, यहाँ आपके सामने दे रखा है। तो ये तो हो गया सारा prism live studio का tutorial. अब आपको बताता हूँ कि लाइव स्ट्रीम क्रिएट कैसे करनी है यूट्यूब पे। जो बिगिनर्स हैं ये पार्ट उनके लिए, जो कर रहे हैं ऑलरेडी वो तो ऑब्वियसली स्किप कर सकते हैं। तो आपको पीसी पे अपने यूट्यूब पे जाना है, उसके बाद यूट्यूब स्टूडियो में जाना है। यूट्यूब स्टूडियो में मैं नहीं जाऊंगा, तो यहाँ से जस्ट ऊपर ऊपर क्रिएट वाला बटन दबाते हैं और यहाँ पे गो लाइव का बटन आता है। गो लाइव का बटन आप क्लिक करोगे तो आपकी कुछ ऐसी स्क्रीन खुल जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे शेड्यूल स्ट्रीम करना है, तो उसके बाद कुछ ऐसी स्क्रीन आपकी खुल जाएगी। यहाँ पे हम टाइटल रख देते हैं, एक्स वाई जेड आपका टाइटल हो गया। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो अपने हिसाब से, कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो, थंबनेल सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे प्लेलिस्ट, कौन सी प्लेलिस्ट में आपको लाइव स्ट्रीम रखनी है वो, और यहाँ पे नॉट मेड फॉर किड्स ही रखना, जिससे आपके जो इंप्रेशन है वो प्रॉपर क्रिएट होंगे यूट्यूब पे। जो येस मेड फॉर किड्स करते हैं ना उसमें सब्सक्राइब का बटन भाग जाता है और बेल आइकन भी भाग जाता है कभी कभी, तो वो मत करना। No it's not made for kids है, ये वीडियो के लिए भी है, लाइव स्ट्रीम के लिए भी, सबके लिए कह रहा हूँ। शो मोर में जाओगे आपको यहाँ पे टैग्स वगैरह डालने के लिए मिल जाएंगे और बाकी सेटिंग्स को छेड़ने की जरूरत है नहीं। उसके बाद लाइव चैट के ऑप्शन मिल जाएंगे, लाइव चैट रिप्ले और ये सब वगैरह, स्लो मोड वगैरह अगर लगाना हो। यहाँ पे आपकी विजिबिलिटी है, यहाँ पे हम रख लेते हैं इसको अनलिस्टेड। तो ये हमने कर दिया डन। तो लाइव स्ट्रीम क्रिएट करने के बाद कुछ ऐसी स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। अब आपको लाइव यहां से नहीं जाना, यहां से तो जो करना था आपने कर दिया, अब आपको अपने सॉफ्टवेयर में जाना है। अब आपके पास यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो डायरेक्टली आप यूट्यूब पे क्लिक करोगे, वहां पे जाके अपना लॉगिन आपको वेरीफाई कराना होगा और वही वाली लाइव स्ट्रीम आप सेलेक्ट कर सकते हो। पहला तरीका तो ये हो गया। और ये वाले यूट्यूब वाले तरीके में ना एक रिस्क होता है कि आपका अगर पीसी हैंग हो गया या कोई भी दिक्कत हो गई तो आपकी लाइव स्ट्रीम एंड हो जाती है, क्योंकि लाइव स्ट्रीम सॉफ्टवेयर के थ्रू चल रही होती है। हमारे पास दूसरा ऑप्शन होता है कि स्ट्रीम की डालने वाला। तो स्ट्रीम की डालने के लिए क्या करना है, यहाँ पे जो ये वाली स्क्रीन है यहाँ पे आपको स्ट्रीम की दिखेगी कोने में, यहाँ पे आपको इसको कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद ऊपर यहाँ पे कस्टम आरटीएमपी वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे यूट्यूब हमने सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पे स्ट्रीम की हम कर देंगे पेस्ट। स्ट्रीम की बहुत कॉन्फिडेंशियल होती है, कहीं भी लीक मत करना। जिसको आपकी स्ट्रीम की मिल गई वो कहीं भी जाके लाइव स्ट्रीमिंग शुरू कर सकता है आप ही के चैनल पे, तो स्ट्रीम की किसी को नहीं देनी। उसके बाद नीचे आईडी पासवर्ड है, ये जरूरी नहीं होता, यहाँ पे हमने कर दिया है सेव, ठीक है। अब हमने स्ट्रीम की डाल दी है, तो जैसे हम गो लाइव का बटन दबाएंगे तब मैं यूट्यूब पे लाइव चला जाऊंगा। तो अब जो आपने सामने देख रहे हो ये वो सैंपल है जो ये सेटिंग्स करने के बाद prism live studio हो या ओबीएस हो, कुछ ऐसा आउटपुट आपका निकल के आएगा। ये आपकी लाइव स्ट्रीमिंग की क्वालिटी है। तो गाइज ये तो पूरा tutorial बिगिनर्स के लिए लाइव स्ट्रीमिंग का, काफी चीजें बता दी हैं, कुछ चीजें नहीं समझ में आएंगी तो भाई पूछ लेना कमेंट सेक्शन में, आपस में रिप्लाई करके बात कर लेना, या कोशिश करूंगा मैं रिप्लाई करने की। और जो सॉफ्टवेयर के इंटरेस्टिंग फीचर है उसमें से तुम्हें कौन सा पसंद आया कमेंट करके जरूर बताओगे, और पसंद आया तो डाउनलोड करो और अपनी स्ट्रीमिंग आज ही शुरू करो। लाइक मार दो वीडियो को, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। Next video, bye.